हम जितने लोग यहाँ बैठे हैं सबकी चार उम्र है। बचपन, युवा अवस्था, प्रौढ़ा अवस्था और बुढ़ापा। भगवान अगर किसी को बीच में से न बुलाए तो ये चार अवस्था से हर एक को गुजरना है। तो आप में से जो जिस अवस्था में हो इसका ध्यान रखें। फिर हमारे चार जीवन हैं, professional life, social life, family life, personal life. ये चार जीवन हो गए। अब मैं जो आपसे बात कह रहा हूँ वो बहुत महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान से सुनिए। अगर आप ये बात समझ गए तो आपके लिए शांत होना आसान हो जाएगा। 24 घंटे में हमारा लाइफ एनर्जी लेवल चार बार बदलता है। फिर दोहरा रहा हूँ, 24 घंटे में हमारा एनर्जी लेवल चार बार बदलता है। इसको बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिएगा। सुबह सूर्योदय से एक घंटा पहले, एक घंटा बाद हमारा life एनर्जी लेवल 100% पॉजिटिव और ज़ीरो नेगेटिव। हम उसमें चूक जाते हैं। फिर हमारा एनर्जी लेवल दोबारा चेंज होता है दोपहर 12 बजे से 2 बजे के बीच में, 50% पॉजिटिव, 50 नेगेटिव। सुबह जो ज़ीरो नेगेटिव था, 100% पॉजिटिव था, वो कन्वर्ट हुआ 50 पॉजिटिव 50 नेगेटिव। यही हमारे लंच का समय है। बहुत सारे लोग अपनी वर्क प्लेस पे होते हैं, बहुत सारे लोग घर में होते हैं, पर इस समय एक हार्मोनल चेंज होता है, एक एंग्जाइटी, एक प्रेशर आप फील करते हैं अपनी पर्सनालिटी में, तो हमको लगता है ये काम काज का वक्त है, वो अपनी जगह, लेकिन एनर्जी लेवल चेंज हो गया है, 50 पॉजिटिव 50 नेगेटिव। अब शाम, शाम को किसी को अकेला छोड़ दो, बावला हो जाता है आदमी। शाम को सब भागते हैं बाहर, शाम काटे नहीं कटती। क्यों? क्योंकि एनर्जी लेवल 100% नेगेटिव, 0 पॉजिटिव। अब इसको फिर बदलना है चौथी बार, और वो है रात को सोने से पहले, सामान्यतः 9 बजे से 11 बजे के बीच में।
वो जो शाम को 100% निगेटिव था, उस निगेटिव को नीचे गिरना है, ज़ीरो पॉजिटिव को ऊपर उठना है रात को 9 से 11 के बीच में, और इसी समय हम चूक जाते हैं। ये 9 से 11 के बीच में ना हम निगेटिव को गिरने देते हैं, ना पॉजिटिव को उठने देते हैं, बस तो फिर रात बिगड़ जाती है। सुबह हैंगओवर में उठते हैं, नींद नहीं आई, बेचैनी है, परेशानी, ये पूरा साइकिल बिगड़ गया। तो मेरी बात आप समझ गए। हम सबके हम सबकी चार उम्र, बचपन, युवा अवस्था, प्रौढ़ा अवस्था, बुढ़ापा। हम सबके चार जीवन, व्यावसायिक जीवन, सामाजिक जीवन, राष्ट्रीय जीवन कह लें, फिर पारिवारिक और फिर निजी। और चार वक्त एनर्जी लेवल चेंज होता है। हम में से बहुत सारे लोग जान ही नहीं पाते कि ये चार वक्त क्या किया जाए। मैं सिर्फ भूमिका इसलिए बना रहा हूं कि आप मेरी बात को समझ जाएं।